हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने एजुकेशनल चैनल VECTOR EDUCATORS पे, और मैं हूं आपका जीए और जीएस का एजुकेटर नवदीप सिंह। तो आज हम लोग जो डिस्कशन करने वाले हैं वो होने वाला है बहुत ही महत्वपूर्ण, क्योंकि we are going to discuss about the important current affairs. But important current affairs का आज है रिवीजन पार्ट। आज हम लोगों को करना है रिवाइज हमारे करंट अफेयर्स को, और जो रिवीजन होगा उस रिवीजन को हम लोग किस तरीके से करने वाले हैं, सितंबर मंथ का रिवीजन, फिर उसके बाद अगस्त मंथ का रिवीजन, फिर उसके बाद हम लोग रिवीजन करेंगे जुलाई मंथ का, और इसी तरीके से लास्ट के सिक्स मंथ्स का रिवीजन करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो फटाफट एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए हमारे सेशन को, और एक बार इस लिंक को कॉपी करके मैक्सिमम लोगों तक पहुंचा दीजिए, ताकि सेशन को हम लोग बहुत ही बढ़िया तरीके से शुरू कर सकें। तो चलिए एक बार जल्दी से सेशन को पहुंचा दो, शेयर कर दो, और उसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं आज के सेशन को। पर उसके पहले मैं आपको जो हमेशा बताता रहा हूं कि देखिए VECTOR EDUCATORS इसका जो एप्लीकेशन है वो एप्लीकेशन अवेलेबल है आपके प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर में जाइए, एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, और डाउनलोड करने के बाद आप वहाँ पे टेस्ट सीरीज़ परचेज़ कीजिए। टेस्ट सीरीज़ परचेज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी इसलिए है ताकि आप अपनी तैयारी का आकलन कर सकें या आप टेस्ट कर सकें कि कितने पानी में है। बेसिकली टेस्ट सीरीज़ जब भी आप खरीदेंगे आप कोड अप्लाई करेंगे नव zero zero three N A V zero zero three, और ये नव ज़ीरो ज़ीरो थ्री कोड अप्लाई करने के बाद आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट। ये याद रखिएगा, you will get maximum discount. तो चलिए, होप आपको ये अब क्लियर हो गया है। आगे चलते हैं, आगे चल करके फटाफट से आज के सेशन को शुरू करते हैं एकदम। और सेशन में आज का एजेंडा क्या होने वाला है, एजेंडे में सबसे पहले आपको पता ही है एमसीक्यूज़ होंगे। एमसीक्यूज़ जो कि हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। एमसीक्यूज़ के बाद आज के सेशन में शामिल होने वाला है हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, दूसरा पार्ट जो है करंट अफेयर्स का। और करंट अफेयर्स के साथ ही साथ हम लोग इम्पॉर्टेंट और एक डिस्कशन करने वाले हैं, वो होंगे कुछ स्टैटिक जीके के MCQs related to national park. तो नेशनल पार्क से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज़ करेंगे हम लोग, और फिर बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ करके डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या एमसीक्यूज़ आज के सेशन में होने वाले हैं। तो सबसे पहले भैया सभी को गुड मॉर्निंग, और एक बार फिर से गुड मॉर्निंग तो बोल दो आप लोग एटलीस्ट। चलो गुड मॉर्निंग बोलो और उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं, आज के सेशन को करते हैं शुरू। देखें, अब जो हमारा आज का पहला एमसीक्यू होने वाला है, एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, वो आपकी स्क्रीन पे है और इस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का आपको करना है आंसर। तो जल्दी से फटाफट बताइए कि what is going to be the answer to this question, कि who is the chairperson of selection committee constituted by the ministry of youth affairs and sports for selecting awardees for the national sports awards. यानी राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के लिए पुरस्कार चयन के युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा गठित चयन समिति के अध्यक्ष कौन हैं? फटाफट बताइए, चयन समिति के अध्यक्ष कौन है? चलिए इसका आंसर मिलेगा, फिर हम लोग सेशन को आगे बढ़ाते हैं। फटाफट आंसर कीजिए। एटलीस्ट आंसर अगर आप लोगों को नहीं आया करे ना तो स्किप तो लिख दिया करो, S K I P skip. चलिए, तो मुझे पता तो चले कि आप लोग हाँ सेशन में जुड़े हुए हो और एटलीस्ट कर रहे हो काम। देखिए इसका जो सही आंसर है, इसका सही आंसर आप लोगों को पता है, मुकुंदकम शर्मा को अपॉइंट किया गया है। ये खबर है आपके अगस्त और सितंबर की, और ministry of youth affairs and sports ने एक सिलेक्शन कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है और राजीव गांधी खेल रत्न, द्रोणाचार्य, अर्जुन और ध्यानचंद्र अवार्ड, साथ ही साथ राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार अवार्ड और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद माका ट्रॉफी, ये 2020 दिया जाएगा। और इस 2020 की ट्रॉफी को जो दिया जा रहा है वो कमेटी के अध्यक्ष retired justice of supreme court Mukundakam Sharma को बनाया गया है। तो कमेटी के चेयरपर्सन कौन होने वाले हैं? मुकुंदकम शर्मा, याद रखिएगा। इनके मेंबर्स में सिर्फ मुकुंदकम शर्मा ही नहीं, मतलब retired justice of supreme court ही नहीं, बहुत ही एमिनेंट प्लेयर भी हैं। और जो भी एमिनेंट प्लेयर्स हैं, एमिनेंट प्लेयर्स की लिस्ट आप देख सकते हो। वीरेंद्र सहवाग, आपको पता है, famous right hand Indian batsman रहे हैं, ये ओपनर रहे हैं। सरदार सिंह हॉकी, मोनालिसा बरुआ मेहता, दीपा मलिक और वेंकटेशन देवराजन एटसेट्रा। तो इतने सारे लोग हैं जो इस कमेटी का हिस्सा बनने वाले हैं। आगे बढ़े तो फटाफट से जानते हैं अगला क्वेश्चन कि actor Murali Anil Murali has passed away recently, from which state he belonged to. अभिनेता अनिल मुरली का हाल ही में निधन हो गया, वह किस राज्य से थे? बताइए, अभिनेता अनिल मुरली जिनका निधन हुआ है वो कौन से राज्य से थे? चलिए फटाफट आंसर कीजिए और फटाफट आंसर को मैं चेक करते हुए चलूंगा।
अरे आंसर तो कीजिए। चलिए ये पाँच नंबर आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सही है, केरला। अब देखो <clears throat> मलयालम एक्टर थे जिनका नाम था अनिल मुरली। इन्होंने विलेन के रोल बहुत ज़्यादा प्ले किए और कोची में इक्यावन वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। ठीक है, इनकी लास्ट फिल्म जो थी उसका नाम था फॉरेंसिक, जिसमें इन्होंने टोविनो थॉमस के साथ स्क्रीन शेयर की थी। अब देखो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण खबर, जब हम केरला के बारे में बात करते हैं कभी भी, तो केरला अपने आप में एक बहुत ही खूबसूरत स्टेट है। सबसे पहले तो ये आप जानते ही हैं, केरला, केरला में बहुत सारे जगहें हैं जिनको बहुत सारे अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे सबसे पहले अनिल मुरली का देहांत हुआ कोची में। कोची जो शहर है, कोची शहर को कहा जाता है queen of the Arabian sea, queen of the Arabian sea कहते हैं कोचीन को। ठीक है, इसके अलावा कोलाम है, कोझिकोड है, ठीक, ये सब अलग-अलग शहर हैं। कोझिकोड को कहते हैं हम लोग spice capital of India, Bharat की मसाला राजधानी। कोलम जो है ये कैश्यू कैपिटल है, cashew capital of India Kollam को कहा जाता है। कोची है ही, कोझिकोड है ही। वायनाड, जहाँ से राहुल गांधी अभी सांसद हैं, वायनाड को कहते हैं गॉड्स ओन डिस्ट्रिक्ट, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। अच्छा, खूबसूरती से केरला के बारे में अगर बात करें तो केरला का जो टूरिज्म है, केरला टूरिज्म की खुद की टैगलाइन भी है, गॉड्स ओन कंट्री, ये आप लोग जानते हैं, गॉड्स ओन कंट्री। अच्छा, केरला में, केरला के अभी करंट पिनरई विजयन ये सीएम हैं और आरिफ मोहम्मद खान ये वहाँ के गवर्नर हैं। Pinarayi Vijayan is the CM, Arif Mohammad Khan is the governor. साथ ही साथ इसमें ना कुछ खास बात और बता देता हूँ मैं आपको जो इम्पोर्टेंट है स्पेशली केरला के बारे में। और केरला ने क्या-क्या किया हुआ है वहाँ पर। केरला ने रिसेंटली एक लड़की ने केरला में सुसाइड कर लिया था। उस लड़की ने सुसाइड इसलिए किया था क्योंकि उसको ऑनलाइन क्लास नहीं अटेंड कर पाई थी। वो ऑनलाइन क्लास नहीं अटेंड कर पाने की वजह से केरला सरकार ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया और के फोन नाम के एक स्कीम को शुरू किया। इसका फुल फॉर्म है केरला फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क और केरला फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क के तहत ऑप्टिकल फाइबर केबल से कनेक्शन दिए जाएंगे और ऑप्टिकल फाइबर केबल का कनेक्शन हर घर में प्रोवाइड करवाया जाएगा केरला में, even to rural India also. ठीक, इसके अलावा केरल में चल रही है केरल नियाम निरामया हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम, ये भी याद रखिएगा, केरला की निरामया हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम। और हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम के तहत इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप पीडीएफ में डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके बाद सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट ने ये स्कीम को चलाया है केरला की। इसमें एक लाख रुपए तक का कवरेज डिसेबल्ड पर्सन्स को दिया जा रहा है। इसके साथ ही साथ उन्होंने बेसिक प्राइस स्कीम भी चला रखी है वेजिटेबल्स के लिए, तो ये भी याद रखेंगे केरला में बेसिक प्राइस स्कीम ये वेजिटेबल सेलर्स के लिए चल रही है। और साथ ही साथ केरला की वायु मधुरम स्कीम भी है। देखिए केरला में एक और स्कीम है जिसका नाम है वायु मधुरम। तो वायु मधुरम स्कीम के बारे में हम थोड़ा सा आपको बता देते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म इसका भी पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड करना है। सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट ने केरला सरकार ने शुरू किया था। ये बेसिकली जो लोग बूढ़े हैं और डायबिटिक हैं, बूढ़े और डायबिटिक पर्सन्स के लिए इस स्कीम को शुरू कर दिया गया है। बीपीएल कैटेगरी वाले जो लोग भी बूढ़े और डायबिटिक पर्सन हैं उनको ग्लूकोमीटर फ्री में प्रोवाइड करवाया जाएगा। ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा कि ग्लूकोमीटर फ्री में प्रोवाइड करवाया जाना है वायो मधुरम स्कीम के अंतर्गत। साथ ही साथ डिसेबिलिटी स्कॉलरशिप प्रोग्राम भी शुरू किया गया केरला की सरकार द्वारा। ट्रांसजेंडर स्कॉलरशिप स्कीम भी शुरू की गई और साथ ही साथ केरला में transgender couple marriage assistance scheme भी शुरू की गई। तो ट्रांसजेंडर को स्कॉलरशिप, ट्रांसजेंडर स्कॉलरशिप और ट्रांसजेंडर कपल स्कीम ये भी शुरू की गई, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। ठीक है, कपल मैरिज असिस्टेंट स्कीम शुरू की गई है। साथ ही साथ इसके अलावा बहुत सारी स्कीम है जिसमें सुभिक्षा केरलम है। ठीक है, केरला के ट्रांसजेंडर को सिलाई मशीन भी देने की स्कीम शुरू की गई थी उन्होंने। और साथ ही साथ एक ड्रीम केरला प्रोजेक्ट भी शुरू किया था इन्होंने। ड्रीम केरला प्रोजेक्ट में गांव की पूरी स्थिति सुधारनी थी और साथ ही साथ वो सभी लोग जो बाहर से आए हैं और गांव में रह रहे हैं, मतलब माइग्रेंट वर्कर्स जो अरब नेशंस में रह रहे थे, उन सभी को भी असिस्टेंस प्रोवाइड करवाना है, जॉब देना है। लेकिन अभी ये सब सौ दिनों का एक टारगेट लेके जुलाई में चला हुआ प्रोजेक्ट था, जो मुझे नहीं लगता कि अभी कुछ पूरा हो पाया है या इस पर कुछ भी हो पाया है। तो ये ड्रीम प्रोजेक्ट सिर्फ ड्रीम ही रह गया। आगे बढ़ जाएं हम लोग ना तो और भी कुछ देखते हैं। ये बताइए, इन विच स्टेट एक मास्क अनेक जिंदगी कैंपेन हैज बीन लॉन्च्ड? इसका आंसर कीजिए, कौन से स्टेट में एक मास्क अनेक जिंदगी कैंपेन लॉन्च किया गया है? इसका आंसर कीजिए। चलिए नंबर चार, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में तो कितने सारे स्कीम्स लॉन्च किए गए, इसका तो कोई भरोसा ही नहीं है। आ, इसमें ये आंसर गलत आ गया है, ये नंबर फोर होना चाहिए। बता देता हूँ आपको किस तरीके से। देखो, मध्य प्रदेश में एक तो सबसे पहली बात राजधानी है इसकी भोपाल, ठीक है। सीएम है इसके शिवराज सिंह चौहान, या उनको कहते हैं मामा जी। और तीसरी और ख़ास बात यह है कि यहाँ पे गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, जो कि एडिशनल चार्ज पर हैं, क्योंकि अभी कोई गवर्नर अपॉइंट नहीं किया गया है। लास्ट जो गवर्नर थे मध्य प्रदेश के, उनका नाम था लालजी टंडन, उनकी डेथ हो गई थी। लालजी टंडन जी की डेथ के बाद अभी तक आनंदीबेन पटेल को ही एडिशनल चार्ज दिया हुआ है, बाकी किसी को अपॉइंट नहीं किया गया। पहली चीज़ तो ये, एक मास्क अनेक ज़िंदगी, ये कैंपेन इसलिए शुरू किया गया क्योंकि अगर मास्क लगाएंगे तो वायरस के फैलने का खतरा और कम हो जाता है। तो एक मास्क से अनेक ज़िंदगी बचाई जा सकती हैं। इसके अलावा अगर हम डिस्कशन करने जाएं तो दुनिया भर की स्कीम्स हैं जो दुनिया भर की स्कीम्स चला रखी हैं मध्य प्रदेश की सरकार ने। मध्य प्रदेश की सरकार में सबसे पहले यहाँ का टूरिज़्म जो है, इस टूरिज़्म की टैगलाइन ज़रूर याद कर लीजिए, क्योंकि मुझे लगता है आने वाले समय में टूरिज़्म की टैगलाइंस भी डेफिनेटली पूछी जाएंगी। तो टूरिज़्म की टैगलाइन मध्य प्रदेश में एमपी अजब है सबसे गजब है, ये इसकी टैगलाइन है। ठीक इसी तरीके से सबसे पहले तो ये हमने देख लिया, साथ ही साथ हिंदुस्तान का दिल देखो, ये भी एक टैगलाइन थी टूरिज्म की जो पहले हुआ करती थी। अब आ जाते हैं मध्य प्रदेश में योजनाओं की बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश में सबसे पहले पत्रकार स्वास्थ्य एवं दुर्घटना समूह बीमा योजना शुरू की गई। ठीक है, पत्रकार स्वास्थ्य एवं दुर्घटना बीमा योजना ये शुरू किया गया मध्य प्रदेश में। जो भी फोटोग्राफर और कैमरामैन को स्वास्थ्य और दुर्घटना समूह बीमा की सुरक्षा दी जा सकती थी वो दी जाएगी। इसके अलावा दूसरा जो स्कीम शुरू किया गया वो था मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना, मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना को शिवराज सिंह चौहान ने इसीलिए शुरू किया है ताकि फार्मर्स का वेलफेयर किया जा सके। और फार्मर्स को मैंने आपको बताया था कि उन्हें छः हज़ार रुपये तो मिलते ही हैं, छः हज़ार रुपये उन्हें मिलते हैं प्रधानमंत्री किसान योजना के अंतर्गत। मध्य प्रदेश की सरकार उन सभी स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स को चार हज़ार रुपये और भी प्रोवाइड करवाएगी। तो चार हज़ार रुपये और प्रोवाइड करवाएगी ये मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना के अंतर्गत। इस हिसाब से टोटल मिला करके दस हज़ार रुपये किसी भी एक स्मॉल और मार्जिनल फार्मर को मिलेंगे। तो ये योजना है जो मध्य प्रदेश की सरकार ने शुरू की थी, ठीक है। देखो एक बहुत ही और भी बढ़िया योजना थी जिसको शुरू किया था, उसका नाम है श्रमिक सेवा प्रसूति। श्रमिक सेवा प्रसूति ये योजना है, प्रसूति सहायता योजना 2020, और इसके अंतर्गत सोलह हजार रुपये प्रेग्नेंट लेडीज को दिया जाएगा उनके दो बच्चों के जन्म पर। तो श्रमिक सेवा प्रसूति सहायता में जो भी प्रेग्नेंट लेडीज हैं उन प्रेग्नेंट लेडीज को सोलह हज़ार रुपये प्रोवाइड करवाया जाएगा उनके शुरू के दो बच्चों के जन्म पर। अब ऐसा नहीं है कि बच्चे हाँ पैदा होते रहें और सरकार की तरफ से पैसा मिलता रहे, ऐसा कुछ नहीं है, ये याद रखिएगा। सिर्फ सोलह हज़ार रुपये फॉर फर्स्ट टू चिल्ड्रन इनके लिए प्रोवाइड करवाया जाएगा। साथ ही साथ गृह प्रवेश, ये जो इवेंट है ये गृह प्रवेश इवेंट भी हुआ था और एक गृह प्रवेश इवेंट प्रधानमंत्री मोदी ने वर्चुअली प्रधानमंत्री आवास योजना में जितने भी हितग्राही थे या जिनको भी लाभ मिला उन सभी के लिए शुरू करवाया था। प्रधानमंत्री मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसको एड्रेस किया था, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब आगे एक और डिस्कशन है, वो मध्य प्रदेश की मध्य प्रदेशी कन्या मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना और कन्या विवाह योजना के साथ साथ कामगार सेतु पोर्टल, ये दोनों ही मध्य प्रदेश की सरकार ने शुरू किए थे, ठीक है। कामगार सेतु पोर्टल और मुख्यमंत्री कन्यादान योजना। इसके अलावा एल्डर्स के लिए भी स्कीम शुरू की गई थी, ठीक है। अच्छा, किल कोरोना कैंपेन ये भी लॉन्च किया गया, ये भी मध्य प्रदेश में ही लॉन्च किया गया, ये आपको पता ही है, ठीक है। और मध्य प्रदेश में हमारा घर हमारा घर हमारा विद्यालय, ये भी एक योजना थी जो शुरू की गई थी। तो इस योजना के अंतर्गत टीचर्स को बच्चों के घर जाकर के पढ़ाना होता था ड्यूरिंग द लॉकडाउन। इतनी सारी योजनाएं हैं जो मध्य प्रदेश में पिछले छः महीनों के अंतर्गत शुरू की गई हैं। आगे बढ़ जाएं हम लोग तो ये देख लीजिए, मध्य प्रदेश के अर्बन डेवलपमेंट और हाउसिंग मिनिस्टर जो हैं उनका नाम है भूपेंद्र सिंह। भूपेंद्र सिंह ने एक अगस्त को लॉन्च किया था एक मास्क अनेक जिंदगी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, और उन्होंने बहुत सारी शहरी नगर निगमों में ये रथों को संचालित किया। रथ संचालित करने का मतलब रथों को चलवाया। और ऐसे कहते हैं कि Despite having come in contact with many novel coronavirus infected individuals, I remained same due to safe due to mask and gloves. तो मैंने मास्क और ग्लव्स पहने, इस, इस पर मैं सेफ रहा क्योंकि इसके अलावा बहुत सारे कोरोना वायरस के इन्फेक्टेड इंडिविजुअल्स के कांटेक्ट में आया। आगे बढ़ते हैं, अगला जो क्वेश्चन है वो question, which of the following ministry has launched a programme under Gramodyog Vikas Yojana for artisans involved in manufacturing of agarbatti. निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने अगरबत्ती के निर्माण में शामिल कारीगरों के लिए ग्रामोदय विकास योजना के तहत एक कार्यक्रम शुरू किया है? Ministry of agriculture and farmers welfare, ministry of corporate affairs, micro small medium enterprises, health and family welfare and ministry of finance. फटाफट बताइए। चलिए, क्या आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का? Ministry of micro small medium enterprises. देखो, अगरबत्ती के निर्माण की बात हो रही है ना, तो कॉर्पोरेट मंत्रालय, कृषि मंत्रालय या स्वास्थ्य कल्याण मंत्रालय, वित्त मंत्रालय थोड़ी ना शुरू करेगा। तो आर्टिसंस की जब भी बात होती है, ये छोटे उद्योग होते हैं, छोटे उद्योगों को शुरू कौन करेगा? Micro small medium enterprises. कौन है इसके मिनिस्टर? आपको पता है, मिस्टर नितिन जयराम गडकरी। ये मिनिस्टर हैं माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के। साथ ही साथ मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज भी इन्हीं के अंतर्गत आता है, नितिन गडकरी साहब के। गवर्नमेंट ने अप्रूव किया एक programme for the benefit of artisans involve in manufacturing of agarbatti. तो ग्रामोद्योग विकास योजना शुरू की और इसमें चार पायलट प्रोजेक्ट शुरू किए गए हैं प्रोग्राम में, एक नॉर्थ ईस्ट में भी शुरू किया गया है, ठीक है। इसके माध्यम से जो लोग भी अगरबत्ती का प्रोडक्शन करते हैं, उन अगरबत्ती के प्रोडक्शन करने वालों को एक अच्छी इनकम मिलेगी और इससे गांवों में लोगों को रोजगार भी मिलेगा, मतलब रूरल एम्प्लॉयमेंट भी प्रोवाइड होगा।
ठीक। अच्छा, micro small medium enterprises ministry के अंतर्गत और कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस हैं, यहाँ पर इसको ऐसे समझ लेते हैं, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को फंड्स देने का काम है सिडबी का, secure small industry development bank of India. Second April 1990 को इस बैंक की स्थापना हुई थी और हेडक्वार्टर्स है लखनऊ में। साथ ही साथ मोहम्मद मुस्तफ़ा ये इसके करंट चेयरमैन हैं, याद रखेंगे। काम है इसका माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को फिनांस करना। तो सिडबी के बारे में हम लोगों ने ये जाना। अब देखो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के अंतर्गत कौन-कौन सी स्कीम्स को लॉन्च किया गया है रिसेंटली, और साथ ही साथ purchase and price reference policy क्या है, प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना क्या है, small industry cluster development programme योजना क्या है, या इंटीग्रेटेड स्ट्रक्चरल डेवलपमेंट स्कीम क्या है। ये सभी अलग-अलग सी स्कीम्स हैं जिन अलग-अलग स्कीम्स को शुरू किया गया है। लेकिन एमएसएमई सेक्टर के कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बाद रिवाइवल के लिए जो स्टेप्स लिए गए उसमें से सबसे पहले ये याद रखिएगा पीएमईजीपी। पीएमईजीपी जो है इसको हम लोग समझ सकते हैं prime minister's employment generation programme के अंतर्गत उन लोगों को जो लोग इस पर्टिकुलर एरिया में इन्वॉल्व हैं माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस में, उनको और सस्ते में लोन दे करके उनके व्यवसाय को खड़ा करने की बात कही गई थी। दूसरा एक और बहुत ही एग्जाम्पल है, एक बहुत ही बड़ी, अ, स्कीम है जिसको शुरू किया गया था, उसका नाम है स्फूर्ति। ठीक है, स्फूर्ति स्कीम भी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज द्वारा शुरू की गई थी। Scheme for fund for regeneration of traditional industries, तो scheme of fund for regeneration of traditional industries, तो जो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज थी उनको भी शुरू किया जाना था माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के अंतर्गत। साथ ही साथ ये भी याद रखेंगे, a scheme for promoting innovation rural industry and entrepreneurship, aspire, ये स्कीम भी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस द्वारा ही शुरू की गई, ये भी याद रखना है आपको। ठीक है, अस्पायर जो स्कीम है, अस्पायर स्कीम शुरू की गई, नाम बता देता हूं आपको फिर से, a scheme for, a scheme for promoting innovation and rural industry and entrepreneurship. ठीक है, इसके साथ ही साथ इंटरेस्ट सबवेंशन भी शुरू किया गया।
इंटरेस्ट सबवेंशन का मतलब होता है जो भी इंटरेस्ट रेट आप पे कर रहे हो उस पर डिस्काउंट भी प्रोवाइड करवाने की बात कही गई थी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस से। क्रेडिट गारंटी स्कीम भी एमएसएमई के लिए शुरू किया गया थ्रू क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, तो इसको एमएसएमई सीडीपी कहते हैं, ठीक है, micro and small enterprises cluster development programme MSE CDP. और इसके साथ ही साथ एक क्रेडिट लिंक्ड कैपिटल सब्सिडी और टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन स्कीम भी शुरू की गई थी। तो बहुत सारी स्कीम जो शुरू की गई हैं उन बहुत सारी स्कीम्स में आत्मनिर्भर भारत के लिए बीस हज़ार करोड़ रुपए भी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को दिए गए। तीन लाख करोड़ रुपए का कोलेट्रल फ्री ऑटोमोबाइल लोन दिया गया, बिजनेस लोन दिया गया। ये सब कुछ जो स्टेप्स लिए गए they were under the micro small medium enterprises ministry. आगे बढ़ जाएं हम लोग तो अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। Union environment minister Prakash Javadekar represented India at sixth BRICS environment minister meeting via video conferencing under the presidency of which country? अगला जो क्वेश्चन है उसमें बताइए, केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने छठवें ब्रिक्स पर्यावरण मंत्री की बैठक में किस देश की अध्यक्षता में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारत का प्रतिनिधित्व किया है? चलिए फटाफट बात बात करते हैं। बिल्कुल सही है, रशिया एकदम सही आंसर है, रशिया ने किया ऐसा। अच्छा देखो, किन किन चीज़ों पर फोकस किया है वैसे मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज ने, अगर इस पर फोकस किया जाए और थोड़ा सा इनको समझा जाए तो देखो रशिया, अब हम ब्रिक्स की थोड़ा सा बात कर लेते हैं सबसे पहले और उसके बाद आते हैं वापस एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री पर। ब्रिक्स जो है Brazil, Russia, India, China, South Africa, ये 2009 में बना था, तब इसको ब्रिक के नाम से ही जाना जाता था। 2010 में ये ब्रिक्स हुआ क्योंकि इसे साउथ अफ्रीका ने ज्वाइन किया। तो पहले ब्राज़ील, रशिया, इंडिया और चाइना थे, बाद में ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका जुड़े और फिर फाइनली ब्रिक्स बना। अब देखें इसमें जो मुख्य बात है या जो आपके समझने लायक बात है वो ये है, कि ब्रिक्स का कॉन्सेप्ट ऐसा है, हम लोग वेस्टर्न इकोनॉमीज के ऊपर डिपेंडेंट ना हो, रेदर हम लोग अपने आप पर इंटरडिपेंडेंट हो जाएं। जितना ज़्यादा हम अपने आप पर इंटरडिपेंडेंट होंगे उतना ही बेहतर हमारे यहाँ एटमॉस्फेयर होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगा। मतलब Brazil, Russia, India, China, South Africa, UK और यूएस पर डिपेंडेंट ना हो व्यापार करने के लिए, रेदर ये व्यापार करने के लिए इंटरडिपेंडेंट हो जाएं, आपस में ही एक दूसरे के ऊपर निर्भर हो जाएं। सबसे मुख्य बात तो ये थी ब्रिक्स के अंतर्गत। फिर 2014 में एक बड़ा स्टेप लिया गया और 2014 में वो बड़ा स्टेप था ब्रिक्स बैंक। और ये जो ब्रिक्स बैंक है, इस ब्रिक्स बैंक को नेशनल न्यू डेवलपमेंट बैंक के नाम से जाना गया, एनडीबी के नाम से। और ये न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर्स है शंघाई में। शंघाई चाइना में एक शहर है वहाँ पर। और इसके पहले अध्यक्ष तो के वी कामत हुआ करते थे और अभी जो हैं वो एड्रो अजाउले हैं। ठीक है, पहले अध्यक्ष के वी कामत थे, के वी कामत अभी रिसेंटली रिटायर हुए। तो बताइए कौन सी कमेटी का अध्यक्ष इनको बनाया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो थोड़ा सा एनवायरनमेंट मिनिस्टर के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री में देखिए ब्रिक्स, हाँ ब्रिक्स को फाउंड जरूर किया गया था जून 2006 में मित्तू, लेकिन अगर आप ब्रिक्स के फॉर्मेशन को कभी भी पढ़ेंगे, अगर आप इसका फॉर्मेशन पढ़ें, फाउंड करना और फॉर्मेशन होना दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। ठीक है, 2009 जो है ये फॉर्मेशन है, इसका कॉन्सेप्ट 2006 में जरूर निकला था, लेकिन इसकी फंक्शनिंग शुरू हुई थी 2009 से, इसलिए फॉर्मेशन 2009 माना जाता है। ये बात आप याद रखिएगा, formation will always be considered 2009। ठीक, क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं। देखो एनवायरनमेंट मिनिस्टर में सबसे पहले एनवायरनमेंट मिनिस्टर की यार हम लोग डिस्कस कर रहे थे ना, नगर वन स्कीम वगैरह को, ये एनवायरनमेंट की मिनिस्ट्री ने चलाई हुई थी, नगर वन स्कीम है। और 5 जून को सबसे पहले तो ये जान लो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे ऑब्जर्व किया जाता है। एनवायरनमेंट के लिए वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे ऑब्जर्व किया जाता है 5 जून को, तो ये बात याद रखिएगा। दूसरा और मुख्य जो सब्जेक्ट है, इस बार के वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की थीम क्या थी ये बताइए। What was the theme of world environment day this year? इस बार के विश्व पर्यावरण दिवस की थीम क्या रही?
चलिए फटाफट बताइए विश्व पर्यावरण दिवस की इस बार की थीम क्या थी। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि नगर वन स्कीम क्या थी और साथ ही साथ फॉरेस्ट कवर अर्बन एरियाज में बढ़ाने के लिए ट्री प्लांट्स, ट्री प्लांटेशन को किस तरीके से इम्प्रूव किया गया। बेसिकली वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून को ही मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट और फॉरेस्ट क्लाइमेट चेंज प्रकाश जावड़ेकर ने नगर वन स्कीम को लॉन्च किया था। ऐसे शहर जिन शहरों के बीचों बीच कहीं ना कहीं जंगल या पेड़ पौधों का एक बहुत अच्छा क्लस्टर मौजूद है। जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता सकता हूँ, मैं भोपाल में रहता था, भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है। भोपाल चारों तरफ से भोपाल है, लेकिन आपको इसके बीच में वन विहार नेशनल पार्क मिलेगा। तो Van Vihar national park was in the mid of Bhopal और बाकी चारों तरफ भोपाल बसा है। तो सोचिए एक पाँच से लगभग 5 से 8 स्क्वायर किलोमीटर का नेशनल पार्क है जो झील के किनारे भोपाल शहर के बीचों बीच है, और बाकी इसके अगल बगल हर जगह भोपाल बसा हुआ। तो दैट्स हाउ नगर वन स्कीम के अंतर्गत यहाँ पर जितने भी पेड़ पौधे हैं उन सभी को, अ, प्रिजर्व किया जाना है और उन सभी का ख्याल रखा जाना है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं हम लोग। <coughs> सॉरी, 30 जुलाई 2020 को एनवायरनमेंट मिनिस्टर्स की छठवीं ब्रिक्स कंट्रीज मीटिंग हुई और ये environment meeting was held by video conference under the presidency of Russia. और मीटिंग को ब्रिक्स वर्किंग कमेटी कमेटी ने, अ, शुरू किया था, प्रोसीड किया था। अच्छा देखिए, इंडिया का जो कंसर्न है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का मतलब होता है कि इस तरीके से आप भारत में नेचुरल रिसोर्सेज को यूज़ करें कि उनको लंबे समय तक चलाया जा सके। नेचुरल रिसोर्सेज यानी प्राकृतिक संसाधनों का कुछ इस तरीके से इस्तेमाल किया जाए कि उन्हें लंबे समय तक चलाया जा सके। That is called sustainable development goal. Sustainable का मतलब होता है, हिंदी में अगर समझें, टिक सकने वाला। ठीक है, एनवायरमेंट, एनवायरमेंट, एनवायरमेंट डे की इस बार जो थीम थी, एनवायरमेंट डे की थीम रही सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी। देखिए ऊपर मित्तू ने लिखा भी हुआ है। अच्छा ये बताओ कि which country has started up Arab world's first nuclear power plant, किस देश ने अरब दुनिया का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र शुरू किया है? इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए फटाफट। देखो अरब वर्ल्ड में सिर्फ एक ही देश है जो सारा का सारा डेवलपमेंट कर रहा है, और आपको भी पता है कि वो देश कौन सा है, कौन सा देश डेवलपमेंट कर रहा है ये आपको भी पता है। अब फटाफट तो आंसर कर दो।
कौन है जो अरब वर्ल्ड में पूरा का पूरा देख रहा है देश, है ना? इसका सही आंसर जो है, इसका सही आंसर <coughs> संयुक्त अरब अमीरात है। सॉरी, मेरी तबीयत थोड़ी, थोड़ी ठीक नहीं रहे आजकल, पता नहीं यार ये खांसी कब जाएगी। एनीवेज, तीन नंबर संयुक्त अरब अमीरात। देखिए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, सबसे पहले कैपिटल देख लें अबू धाबी, करेंसी है यूएई की दिरहम, और प्रेसिडेंट हैं इसके खलीफा बिन जायद अल नहयान। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने अरब वर्ल्ड का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट शुरू किया है गल्फ कोस्ट पे, ईस्ट ऑफ कतर। ठीक है, न्यूक्लियर फिजन इनको चार रिएक्टर्स में शुरू की गई इस बाराका प्लांट में, और साउथ कोरियन टेक्नोलॉजी को यूज़ किया गया है इसमें। अभी देखो रिसेंटली यूएई ने जापान के साथ मिल करके अपना एक होप, जिसका नाम है अमल, ठीक, होप प्रोब, तो ये होप जो है ये एक इनका मार्स मिशन है। ये मार्स मिशन इन्होंने जापान के रॉकेट से लॉन्च किया, सबसे पहली चीज़। ठीक है, पहला सैटेलाइट है जो भेजा गया है किसी भी एक अरब कंट्री द्वारा ऊपर। पहला सैटेलाइट जो किसी अरब कंट्री ने ऊपर भेजा है वो है यूएई। अच्छा, यूएई इजराइल के साथ इन्होंने एक समझौता साइन किया है, और इस समझौता को हम लोग क्या कहते हैं? इस समझौता को हम लोग कहते हैं Abraham accord. Abraham accord sign हुआ है यूएई और इजराइल के बीच। इसमें बहरीन ने भी पार्टिसिपेट किया है, और बहरीन भी चाहता है कि मिडिल ईस्ट में शांति बने। अब आगे बढ़ करके थोड़ा अब्राहम अकॉर्ड को समझ लें। अब्राहम अकॉर्ड का मतलब यूएई और इजराइल, अरब वर्ल्ड और इजराइल, अरब वर्ल्ड और इजराइल में थोड़ा सा समझो आप इसको, इस कॉन्सेप्ट को समझो। इजराइल अरब वर्ल्ड के बीच में पहला एक, पहला और आखिरी ऐसा समझ सकते हो एक नॉन मुस्लिम कंट्री है, बाकी सभी सारे के सारे मुस्लिम कंट्रीज हैं। इजराइल का जब फॉर्मेशन हुआ था तो पैलेस्टीन वाली लैंड पर हुआ था, जिसमें यूके ने उसको प्रॉमिस करके वर्ल्ड वॉर टू के बाद यहूदियों की एक जगह बना करके दी थी। यहूदी लोग वहां पर अपनी पूजा करने लगे, वहां पर अपनी जीवन पद्धति को फॉलो करने लगे, और धीरे धीरे उन्होंने पैलेस्टीनियन अरब्स जो थे, जिन्हें कहा जाता है फिलिस्तीनी अरब लोगों को धकेलना शुरू कर दिया। फिलिस्तीनी अरबों को अपनी ज़मीन छोड़ छोड़ करके दूर जाना पड़ा, और इजराइल इस तरीके से एग्जिस्टेंस यानी अस्तित्व में आया। प्रॉब्लम ये हुई कि फिलिस्तीनी जो वहां पर लोकली रह रहे थे उन सभी को इजराइल के यहूदी लोगों ने बाहर खदेड़ दिया। अब वो अब भी लड़ाई कर रहे हैं कि हम वापस अपनी लैंड पर जाना चाहते हैं, तो फिलिस्तीनी वापस इजराइल के अंदर जाकर के रहना चाहते हैं क्योंकि वो उनकी जगह थी। पर चूंकि विश्व युद्ध दो को जीतने के बाद ब्रिटेन ने अपना प्रॉमिस पूरा करके यहूदियों को जाकर बैठा दिया इजराइल में, तो इसलिए इजराइल को एक देश के रूप में मान्यता भी मिली हुई है। अब बात करें इजराइल की, तो इजराइल चूंकि एक ऐसा देश है जिसको अमेरिका का भी सपोर्ट है और ब्रिटेन का भी सपोर्ट है, तो इजराइल कंट्री को अच्छा खासा सपोर्ट मिलने के बाद वो वहाँ पर सर्वाइव कर रहा है। टेक्नोलॉजी उसकी अरब कंट्रीज से कहीं ज़्यादा अच्छी है और अरब कंट्रीज और इसराइल के बीच में, अरब कंट्रीज और इसराइल के बीच में ऑलरेडी छः मेजर वॉर लड़े जा चुके हैं, छः बहुत बड़े वॉर लड़े जा चुके हैं और इन छः के छः वॉर को इसराइल ने जीता है। तो इसराइल अपने आप में एक एग्जाम्पल क्रिएट करता है, जिस एग्जाम्पल को कहीं ना कहीं एक हाई स्टैंडर्ड के रूप में देखा जा सकता है। अब बहुत ज़रूरी था कि इसराइल और अरब वर्ल्ड के बीच में शांति हो। अब इसराइल और अरब वर्ल्ड में सबसे पहले इसराइल का जो प्रॉब्लम है वो क्रिएट होता है गाजा के साथ और आसपास के जो जॉर्डन, ओमान, टर्की ये सब देश हैं इनके साथ। इजिप्ट, इजिप्ट जो कि अफ्रीकन देश है परंतु इसका बॉर्डर इसराइल के पास में ही है, इसलिए यहाँ पर जो रेफ्यूजी मिलिटेंट हैं वो रेफ्यूजी मिलिटेंट भी जाकर के छुपे होते हैं और इजिप्ट से भी वो हमला करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि इसराइल के ऊपर औसतन एक दिनों में चौदह मिसाइल दागी जाती हैं और इसका एयर डिफेंस सिस्टम इतना स्ट्रांग है कि चौदह के चौदह मिसाइल्स को यह हवा में ही मार देता है। तो इसराइल और अरब वर्ल्ड के बीच में कितनी ज़्यादा ज़रूरत थी इस अब्राहम अकॉर्ड की, आप लोगों को नहीं पता, पर अब समझ में आ रहा होगा। अब्राहम अकॉर्ड के बारे में एक खास बात और बता दूं, इसराइल और यूएई के बीच में डील साइन करवाई डोनाल्ड ट्रंप ने। देखो ये बड़ा महत्वपूर्ण है, डोनाल्ड ट्रंप ने करवाई है डील साइन और डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट भी किया गया था कि इन्होंने इतनी बड़ी शांति का समझौता करवाया है तो इनको नोबेल पीस प्राइज देना चाहिए। पर हाँ, बाद में डोनाल्ड ट्रंप को मिला नहीं, अब तो उनके पास गद्दी भी नहीं है अमेरिका की। अमेरिका में नए राष्ट्रपति अब ऑलमोस्ट आ ही चुके हैं जिनका नाम है जो बाइडेन, आपको पता ही है। अब इस पूरी की पूरी सिनेरियो में वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, पूरी दुनिया भर को जिस तरीके से वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने खाना खिलाया और हंगर में लोगों की सहायता की, इसलिए इनको नोबेल प्राइज फॉर पीस दिया गया। चलिए अगला क्वेश्चन है, और उसके पहले मितू आप अपना ख्याल रखिए, कोविड वोविड तो सब हरा देंगी आप, मुझे पता है, यू आर अ वॉरियर, आप शेरनी है पूरी की पूरी, कोविड आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, बिल्कुल मुझे पूरा भरोसा है। अब बताइए, ये क्वेश्चन है कि which of the following company along with Japanese utility JERA has inked loan agreement worth 642 million with banks for new power plant in Bangladesh. जापानी कंपनी जेरा ने जेरा के साथ निम्नलिखित में से किस कंपनी ने बांग्लादेश में नए बिजली <coughs> संयंत्र के लिए बैंकों के साथ 642 मिलियन डॉलर का <coughs> ऋण समझौता किया है? ये बताइए इसका सही आंसर क्या होगा।
टाटा पावर कंपनी है, रिलायंस पावर कंपनी है, जेएसडब्ल्यू है, अडानी पावर है या तोशिबा है? <coughs> I am sorry, ये <laughs> this is going to be the last question. इसके बाद हम लोग अपने सेशन को और भी आगे करेंगे परसों, जो होगा हमारा नेक्स्ट डे। <coughs> बताइए इसका आंसर क्या होने वाला है। चलिए, इसका सही आंसर है रिलायंस पावर। <coughs> थर्टी फर्स्ट जुलाई को अनाउंसमेंट किया था कि 642 मिलियन का लोन जो है वो जापानीज यूटिलिटी जेरा के साथ मिलकर के 745 मेगावाट का गैस बेस्ड प्रोजेक्ट बांग्लादेश में बनाया जाएगा। जापान की बात करें तो जापान में भी देखिए शिंजो आबे ने अपने हेल्थ कंसर्न्स को लेकर के रिजाइन कर दिया, तो वहाँ पे योशिहिदे सुगा नए प्राइम मिनिस्टर चुने गए। ठीक है, ये भी याद रखेंगे जापान के बारे में। जापान ने भारत को लोन भी दिया है कोविड में, और इतना ज़्यादा लोन दिया है 0.01% के इंटरेस्ट रेट पर कि क्या ही कहें। तो एक काम करते हैं, अगले सेशन में आप लोगों से मिलते हैं। फिलहाल थोड़ा सा ठीक नहीं फील कर रहा हूँ मैं, <coughs> तो I will meet you all in the next session. So thank you very much, और अपना ख्याल रखिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करवाइए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारे लाइव सेशन में जोड़िए। <coughs> थैंक यू, जय हिंद।